आज दुनिया भर में भारती शास्त्री संगीत के प्रती दिवानगी है यह जो इस्थिती आज है कि पिछले एक सदी से भारती संगीत का इतिहास सिर्फ स्वरणिम ही स्वरणिम दिखता है वह सब इतनी आसानी से हासिल नहीं हुआ इसे हासिल करने के पीछे एक संगीत कलाकार ने अपना पूरा जीवन ही समर्पित कर दिया था उसी कलाकार की जिद जुनून लगन और समर्पड की ही कीमत पर आज भारती शास्त्री संगीत इतने बड़े फलक पर विस्तारित दिखता है उस कलाकार का नाम था विश्वन दिगंबर पलुसकर पंडित विश्वन दिगंबर पलुसकर भारती समाज में संगीत और संगीतकार की उच्च प्रतिष्ठा के पुनरुध धारक समर्थ संगीत गुरु आप्रतिम कंट स्वर एवं गायन कोशल के धनी भक्त हिर्दय गायक थे आज हम इन्ही महान शक्षियत के जीवन परिचे के बारे में बात करेंगे सरप्रतम शंक्षित परिचे जन्म 18 अगस्त 1872 इश्वी जन्मस्थान बेल गाउं कुरुंदवार पिता का नाम दिगंबर गोपाल माता का नाम गंगा देवी गुरु का नाम बालकिष्ड बुआ इचल करंजिकर मृत्यू 21 अगस्त 1931 इनके पिता दिगंबर गोपाल धार्मिक भजन और किर्तन गायक थे इसलिए इन्हे घर में ही संगीत का माहौल मिला बच्पन में ही समीप वर्ती एक कस्बे में आतिश पाजी के दौरान उनकी आँख के सामने पटाखा फटने के कारण उनकी दोनों आँखों की रोशनी चली गई जिससे उन्हें इश्कूली शिक्षा बंद करनी पड़ी इस प्रकार उन्हें बच्पन में ही भीशर्त राज़ी से गुजरना पड़ा आँखों की इलाज के लिए वे समीप के मिरेज राज़ी चले गए वहाँ उन्हें मिरेज रियासत के ततकालिन महाराज ने आश्रे परदान किया पलुसकर जी ने मिरेज में ही गौलियर घराने में शिक्षित पंडित बालकिष्ट बुगा इचल करंजिकर से बारह वर्स तक संगीत की शिक्षा ग्रहन की जो संगीत कभी पवित्र मानी जाती थी मोक्ष का एक साधन थी वह बुरे दिनों में गिर कर नीचे आ गई थी अतह पंडि जी सन 1896 में राजासरे के सभी सुखों का त्याग करके संगीत को उच्च स्थान दिलाने के लिए भारत भरमर पर निकल पड़े सर पर्थम वे सतारा गए वहां उनका भवे स्वागत हुआ और उनका गायन कारकरम बहुत सफल रहा पंडि जी के प्रयासों से वहां के लोगों में संगीत वसंगीत तक्यों के प्रती श्रद्धा उत्पन हुई इसके बाद बडवदा, गौालियर, दिली, लाहौर और इलाहाबाद आदी अनेक स्थल पर जाकर अपने गायन से सुरुताम को प्रभावित किया और संगीत की प्रतिष्टा बढ़ाई उन्होंने लाहौर को सर पर्थम अपना कारक शेत्र चुना पलुसकर संभोतः ऐसे पहले शास्त्री गायक हैं जिन्होंने संगीत के सारजुनिक कारक्रम आवजित कर धनारजन भी किया उन्होंने अपने मतुरा आगमन के पश्चाथ वहां बंदिश्य समझने के लिए ब्रजभासा सीखी तथा धुरुपश शैली को भी अपनाया मतुरा के बाद पंजाब फिर लाहोर पहुँचे और 5 मई 1901 में गंधर्म महाविद्याले की स्थापना कर कई विभूतियों को तयार किया बाद में उन्होंने मुंबई में भी 1908 में गंधर्म महाविद्याले की दूसरी स्थाखा को स्थापित किया उन्हें आर्थिक कारणों से इसे बंद भी करना पड़ा इनके शिश्यों में पंडित ओम कारनाथ ठाकुर पंडित विनायक राव पटवर्धन पंडित नारायन राव और उनके पुत्र डीवी पलुसकर जैसे दिगज गायक थे पंडित विश्यों दिगंबर ने तीन खंडों में संगीत बाल बोध नामक पुस्तक लिखी और 18 खंडों में रागों की स्वर लीपियों को संग्रहित किया इसके अतरिक्त उन्होंने स्वलपा लाब गायन, संगीत तत्व दर्शक, राग प्रवेश, महिला संगीत, संगी पंडित बाल बोध, भजना अमरित लहरी, इत्यादी लगभग पच्चास पुस्तकों की रचना की, विश्यों दिगंबर पलुसकर जिसकी वदवलत भारत का शास्त्री संगीत दुनिया भर में मान पा सका, महात्मा गांधी के प्री भजन रगुपति रागयो राजाराम क पहले कंपोजर और मौलिक गायक विश्यों दिगंबर परुसकर ही थे, इन्होंने स्वरलीप की रचना की, जिसका नाम विश्यों दिगंबर स्वरलीपी पधती है, हिंदुस्तानी शास्त्री संगीत के इस पुरोधा गायक और महान साधक का निधन 21 अगस्त 1931 को हो गया, जो संगीत जगत के लिए एक अपून शती है, धन्यवाद.